24 गंटों के अंदर युक्रेन युद्ध पर ऐसे हालाद बन चुके हैं कि एक तरफ पुतिन है, दूसरी तरफ नेटो है और अब बीच में वर्ल्ड वार के साथ परमानू धमाके का खत्रा साताने लगा है और इस वक्त युद्ध में युक्रेन के बाद लंदन दुनिया के नक्षे पर वो जगा बन गई है जहां परमानू धमाके का सबसे बड़ा एपिसेंटर बनने का डर सताने लगा है नेटो खौफ में है क्योंकि आशंका है कि लंदन इस वक्त पुतिन का टार्गेट नंबर वन बन चुगा है अगर परमानू बम लंदन पर गिरा तो बिटेन की राजधानी का क्या हाल होगा लंदन के सेंटर में बम गिरने से तीन किलो मिटर बड़ा आग का गोला सब कुछ जला कर राक कर देगा रूस ने अगर लंदन पर मिसाइल दागी तो दावा किया गया है कि ये सिर्फ तीन मिनट के अंदर लंदन को दुनिया के नक्षे से मिटा देगी लंदन पर परमानू हमला हुआ तो बिटेन की संसद धूल में तबदील हो जाएगी यहां प्रधान मंत्री का निवास सब कुछ खत्म हो जाएगा बकिंगम पैलेस से लेकर लंदन का इतिहासिक पुल जब सब डह जाएगा इस हमले में चार लाक से ज्यादा लोग पौरन मारे जाएगे जबकि नौ लाक की आबादी बुरी तरह जखमी हो जाएगी यानि उसके तीसरी डिगरी के जलने वाले जखम होंगे इन में से भी ज्यादातर लोगों की कुछ देर बाद मौत हो जाएगी लंदन पर सबसे बड़ा खत्रा क्यों अंडरा रहा है इसे समझने के लिए आपको युकरेन ले चलते हैं युकरेन के दूसरे सबसे बड़े शहर खारकीव में ये आग बता रही है कि पुतिन का गुस्सा पूरे युकरेन को जलाना चाहता है यहाँ पुतिन के हमले के बाद रेस्क्यो अपरेशन जारी है एक-एक जान को बचाने की कोशिश शल रही है हमला इतना खतरनाक था कि जलनस्की के हाथ से युद्ध निकल चुका है ये बात बार-बार साबित हो रही है उनका एक-एक डिफेंस सिस्टम दम तोड़ता हुआ नजरा रहा है जलनस्की का दावा है कि पुतिन ने 24 घंटों के अंदर 128 गाइडेट बं से तबाही मचाई है यानि हर घंटे पुतिन पांच से ज्यादा बं युक्रेन पर फोड रहे है और ये हमले ज्यादातर खारकीव, सूमे और डोनेस्क में किये जा रहे है इस हमले में 30 लोग जखमी हुए है जिन में से 3 बच्चे भी है बताया जा रहा है कि रूस का एक गाइडेट बं कारकीव के आस्मान को चीरते हुए इस बिल्डिंग पर आगिरा ये बात तो जेलन्सकी भी पूछ रहे हैं कि उन्हें किस बात की सजा दी जा रही है जबकि युद्ध से तबाही का मनजर रोज खौफनाक होता जा रहा है रूस और युक्रेन दोनों अब एक दूसरे की बहुमनजला इमारतों को टार्गेट कर रहे हैं युद बहुत ही भानक दोर में पहुच गया है लेकिन बॉर्डर के पार रूस में क्या हुआ है जिसने पुतिन को कड़े फैसले लेने पर मजबूर कर दिया है देखिए बेलगरत के ये वीडियो इन धमाकों ने जेलिंस्की का अजेंडा साफ कर दिया है रूस के अंदर ऐसे खतरनाक हमलों को देख कर पुतिन बहुत बेचैन है जब कि जेलिंस्की ने पुतिन को रोकने के लिए फिर से अपनी पुरानी दिमांड पेश की है इपर देखिए जेलिंस्की की इस डिमांड का सबसे बड़ा जवाब वशिंटन डीसी से नहीं बलकि लंदन से आया है यानि बिटेन से बिटेन की विदेश मंत्री ने कहा है कि वो उक्रेन को लंबी दूरी के मिसाइल देने पर विचार कर रहा है यानि ऐसी मिसाइल जो रूस के अंदर हमला कर सकती है प्रिटेन अब रूस के खिलाफ रिस्क लेना चाहता है, वो ऐसा खत्रा मोल लेना चाहता है, जिसका जवाब पुतिन ने देने का फैसला पहले से ही कर लिया है, और वो इस फैसले का ऐलान दुनिया के सामने कर चुके हैं कर वो आकी हैं हैं अपनी सबसे खतरनाक मिसाइलों को लॉंच करेंगे ये वो मिसाइल है जो इस वक्त पूरी तरह अक्टिव है रूस के लगातार हमलों के बीच जेलन्सकी की लाचारी, नेटों की मजबूरी और बाइडन की बेचैनी देखने लायक है पुतिन की धमकी का मतलब है 96 करोड लोगों पर वर्ल्ड वॉर का खतरा पुतिन ने कह दिया है युकरेन को लंबी दूरी के हत्यार दे कर अब नेटों रूस के खिलाफ सीधी लडाई लडना चाहता है अबार लडान की बाम का खिला है, या झाली रडना की लाइडन M आण बदादोरी साथ दिर का वाफिन लडना बाम उरूस के लगातार हमलों के बीच जेलन्सकी की लाचारी, नेटो की मजबूरी और पुतिन पर लग रहे इल्जाम और नेटो पर बड़े हमले की तैयारी वाली बातें इन सब को समझाने के लिए आपको दिखाते हैं पुतिन का परमाणू तैखाना जिसमें मुबाइल लाउंचर वाली सकिंदर मिसाइल है जिसकी रेंज 500 किलोमीटर है बहुत ही घातक मिसाइल है ये पंडुबी से दागी जाने वाली बुलावा मिसाइल रेंज 8000 किलोमीटर से भी ज्यादा RS-36 साटन जिसे पुतिन का शैतान भी कहते हैं रेंज सबसे ज्यादा 16000 किलोमीटर RS-28 सरमत इसकी रेंज 10000 किलोमीटर से भी ज्यादा है पुतिन की सबसे बड़ी गेम चेंजर मिसाइल है RS-24 जंगल में चुपते हुए आगे बढ़ता हुआ ये ट्रक ही इसका लॉंचर है पुतिन कैई बार इसकी टेस्ट लॉंचिंग दिखा चुके है अब डर है कि उकरेन यूद के दोरान इसका असली प्राक्टिकल भी देखने को न मिल जाए पूरी दुन्या बस इसी डर से घवराई हुई है RS-24 यास की रेंज 11000 किलोमीटर से भी ज्यादा है ये पुतिन की सबसे आधुनिक लैंड बेस्ट मिसाइल है वही पुरानी UR-100 स्टेलिटो अब भी भरोसे मन्द मिसाइल है रेंज 10,000 किलोमीटर से ज्यादा है ऐसे में सबसे बड़ा सवाल है कि अगर न्यूकलियर बंबाला हमला हुआ तो लंदन कैसे बचेगा वुदा बहुत बड़ा है वर्ल्ड वॉर का खत्रा है हला कि जेलिंस्की को फिक्र अपने Харकीव की है सुमे की है और दोनेस्की है जब कि वो खुद अपनी क्यापिटल कीव में बैठे है Кожен такий російський удар, кожен проїб російського терору Як сьогодні проти Харкова, проти нашої Сумщини, проти нашої Донеччини Все це доводить, що далекобійність має бути і має бути достатньо Ми очікуємо відповідних рішень передусім від Сполучених Штатів Америки Британії, Франції, Німеччини, Італії Усіх, хто може своєю рішучістю допомогти в порятунку житті जेलेंस्की की बातों को अभी तक अमेरिका ने नजर अंदाज किया है लेकिन बिटेन की विदेश मंत्री का बयान जाहिर करता है कि नेटो पुतिन की धंकी को गंभीरता से नहीं ले रहा पुतिन के गुस्षे का मतलब क्या है? क्या होगा अगर परमाणू बटन दबा और नूक्लियर हमला हुआ? पुतिन के टार्गेट पर दुनिया के कौन-कौन से शहर होंगे? न्यू यॉर्क, पैरिस, वाशंटन डीसी, लंदन, बरलिन, शिकागो, कैलिफोर्निया, लॉस आंजिलिस ये नाम इसलिए क्योंकि पुतिन की रेंज इन शहरों तक है और अगर नेटो और अमेरिका ने उनके साथ नूक्लियर युद्ध शुरू किया तो पुतिन इन सभी शहरों को धूल में मिला देंगे अगर इन शहरों पर बम गिरा तो क्या होगा? पुतिन का गुस्सा जला कर राक कर देगा ये बात तो बाइडन भी जानते है फ्रांस के इमानियूल मैक्रो भी जानते है जर्मनी के उलाव शॉल्स भी जानते है और बिटेन के पी-म केर स्टार्मर भी पुतिन के गुस्से से वाकिफ है पुतिन की न्यूकलियर कमांड इस वक्त पूरी तरहां से आक्टिव है वो अपने तमाम खतरनाक न्यूकलियर हत्यारों और उनके डिलिवरी सिस्टम को पूरी तरहां पर रख चुके हैं पुतिन के मिसाल के टार्गेट पर नेटो का हर बड़ा शहर है और इस बात को समझना बहुत जरूरी है कि पुतिन की धमकी को हलके में लेने की गल्ती वर्ल्ड वार को दावत कही जाएगी इसलिए युद को लेकर पूरी दुनिया में जो अंगारे देखने को मिल रहे हैं उसमें युक्रेन का अंगारा गाजा से भी खतरनाक है तोकि इस जंग में बार बार बताया जा रहा है कि रूस के परमाणू हत्यार लगातार आक्टिव बने हुए हैं